दोस्तों, अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel play edit solution में। इस चैनल पे मिलता है आपको सोल्यूशन के साथ साथ विश्वास भी। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आपको वीडियो मिक्सिंग से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम हार्डवेयर से संबंधित हो या फिर सॉफ्टवेयर से संबंधित, आप मुझे व्हाट्सअप या कॉल करिए और सोल्यूशन लीजिए बिल्कुल फ्री।
नमस्कार दोस्तों, मैं उदय श्रीवास्तव आज आप लोगों के लिए फिर एक नया pc build का वीडियो लेकर के आया हूं। और बताता चलो दोस्तों कि आज जिनकी pc build हो रही है, ये सर यहाँ पे बैठे हुए हैं, इनको दिखाइए, ये सर हैं हमारे। शुभ नाम क्या है सर अपना बताइए? विवेक कुमार गुप्ता जी हैं। और सर ये चल करके आए हैं, बड़ी पावन धरती से ये आए हैं, अयोध्या की धरती से चल करके, और गोरखपुर, और गोरखपुर भी अपने आप में बहुत पावन धरती है, आप लोगों को, सभी लोगों को पता है। चलिए बहुत ज्यादा बात ना करते हुए स्टार्ट करते हैं कि जो आज का pc build का जो मटेरियल है वो सामने आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे मदरबोर्ड की दोस्तों, तो मदरबोर्ड लगने वाला है गीगाबाइट का जेड पांच सौ नब्बे यूडी एसी, बड़ा गजब का मदरबोर्ड है, बड़ी पावरफुल मदरबोर्ड है। चलिए इसके बाद दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रोसेसर, जो कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे core i nine unlock processor है ग्यारह नौ सौ के, ये बड़ा शानदार बड़ी पावरफुल प्रोसेसर है, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों रैम की, तो रैम हम लगा रहे हैं जैसे कि हर बार हम लगाते हैं, एक्सपीजी का गेमिंग रैम है, ये बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज में, बड़ी शानदार इसकी स्पीड है, पूछने की बात नहीं। इसके बाद हम बात करने वाले हैं दोस्तों नेक्स्ट, ये सीपीयू कूलर है यहाँ पे हमारा एजी फोर हंड्रेड ये मॉडल नंबर है, ये गेमेक्स का है, बड़ा शानदार इसका स्ट्रक्चर है, बड़ी बढ़िया सीपीयू कूल करता है, तो हमने यहाँ पे सीपीयू कूलर के लिए ये लगाया हुआ है यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे सारे कंपोनेंट को चलाने के लिए एक पावरफुल पावर सप्लाई की बात कर रहे हैं, तो आज हम यहाँ पे लगाने वाले हैं डीपकूल की तरफ से आने वाला पी एफ छह सौ पचास पावर सप्लाई है, और ये बड़ी शानदार पावर सप्लाई है, लोड वगैरह लेकर के कहीं कोई भी दिक्कत नहीं इसको चलने में, और बहुत बढ़िया पावर सप्लाई है। दोस्तों सी ड्राइव के लिए जो हम आज यहाँ पे यूज कर रहे हैं एसएसडी, ये है डब्ल्यूडी की तरफ से आने वाली दो सौ पचास जीबी ब्लू एसएसडी, और इसकी जो स्पीड है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये complete M dot two NVMe SSD है, यानी कि पूछिए मत, हवा से बात करती है एसएसडी, और इनको एक मॉनिटर की जरूरत थी। तो दोस्तों कई बार आप लोगों ने मेरे वीडियो में कमेंट करके पूछा है, और मेरे व्हाट्सएप पे भी आप लोगों ने हमेशा मैसेज किया है कि सर कंप्लीट सीपीयू के बारे में आप हमेशा बताते हैं, हर चीज के विषय में जानकारी देते हैं, मॉनिटर के लिए नहीं बताते। दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बता दूं कि जब आपको मॉनिटर लेना हो तो आप यहाँ पे एएमडी का सिंक फ्री, ये बड़ा बढ़िया इस समय लेनोवो की तरफ से आने वाला आईपीएस मॉनिटर है, और ये मॉनिटर आप सभी लोग बाय करें। आप लोगों को मैं बता दूं दोस्तों कि ये मॉनिटर सिर्फ मैं आप लोगों को ही नहीं बताता हूं लेने के लिए, मैं खुद भी यहाँ पे इस मॉनिटर को चलाता हूं, आप सामने देख पा रहे होंगे ये हमारा लेनोवो का सेम यही मॉडल मैंने दिलवाया है, यहाँ पे इसका ये ब्रांडिंग है लेनोवो की, तो सेम यही चीज मैंने इनको भी दिलवाया हुआ है। तो दोस्तों समय हमारे पास बड़ा कम है और शाम के समय बज गए हैं पांच, और इस समय से पीसी असेंबल चालू होने वाली है आप लोगों के सामने लाइव, और पीसी असेंबल करके कंप्लीट डेटा वगैरह लगा करके इनको ट्रेनिंग भी देनी है, और इनको आज ही के आज छोड़ना है, इनको आज ही के आज अयोध्या भी पहुंचना है। तो चलिए देर न करते हुए हम फटाफट पीसी असेंबल आपको लाइव करके दिखाते हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए। वीडियो को दोस्तों बढ़ाते हैं आगे और यहाँ पे सबसे पहले हम मदरबोर्ड को ओपन करेंगे और मदरबोर्ड का जैसे कि मैंने आपको पहले क्लियर करा दिया हुआ था, ये गीगाबाइट की तरफ से आने वाला जेड पांच सौ नब्बे यूडी एसी मदरबोर्ड है। बड़ा शानदार इसका स्ट्रक्चर है दोस्तों और इसका जो वीआरएम है बड़ी शानदार है। सील पैक है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ओपन करेंगे आपके सामने और हम बताएंगे कि इसके अंदर आपको क्या-क्या मिलने वाला है। सबसे पहले हम इसके अंदर से बाहर निकालेंगे मदरबोर्ड को, डब्बे के अंदर, और देखते हैं क्या-क्या मिल रहा है हमें। बहुत बढ़िया, जैसे कि आपने एक वीडियो में देखा होगा दोस्तों, इसके साथ वाईफाई का एक यहाँ पे एंटीना भी आता है, ठीक है। तो इनको अलग से वाईफाई नहीं लगानी है और बहुत ज्यादा इसका जो रेंज है बहुत बढ़िया रेंज होता है इसका वाईफाई का। नॉर्मल जो आप डेढ़ दो सौ रुपए का जो आप खरीद करके लगाते हैं उसके मुकाबले ये बहुत ज्यादा इसका जो कैप्चरिंग पावर है बहुत ज्यादा है। दो साटा केबल इसके अंदर मिलते हैं। वीडियो थोड़ा आज मैं जल्दी बनाऊंगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। तीन इसके अंदर M dot two N V M E S S D लगाने के जो पेच हैं वो मिल रहे हैं, इसको भी साइड में रखेंगे। इसके साथ मिलता है एक आपको यूजर मैनुअल, कोई जरूरत नहीं है, इसको हम इसी में छोड़ देंगे। और यह है ड्राइवर की सीडी। चलिए अब हम इसको बंद कर देते हैं। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे बड़ा शानदार मदरबोर्ड है और इस मदरबोर्ड की जो खास बात है ना, इसकी वीआरएम, किसी भी मदरबोर्ड की सबसे पहले वीआरएम देखी जाती है और इसकी प्रोसेसिंग पावर। प्रोसेसर तो अपने जगह है, लेकिन अगर प्रोसेसर आप बहुत बढ़िया लगा रहे हैं, मदरबोर्ड आपका बहुत बढ़िया नहीं है, तो वो प्रोसेसर ही आपका हैवी होकर के क्या करेगा कि ये परफॉर्मेंस नहीं देगा। तो इसकी भी हमें बहुत ज्यादा ध्यान रखनी होती है। कई बार आदमी क्या होता है कि चालीस हजार का प्रोसेसर लगा लेंगे, पैंतालीस हजार का प्रोसेसर लगा लेंगे, और जब मदरबोर्ड की बात आती है तो वहां पे लगते हैं वो समझौता करने की, सर जी दस हजार का मदरबोर्ड लगा दीजिए, आठ हजार का मदरबोर्ड लगा करके हमारा काम करा दीजिए। तो कभी भी आपको इस चीज से बचना है दोस्तों, कभी भी जिस हिसाब से आप प्रोसेसर ले रहे हैं उसके ही हिसाब से आपका मदरबोर्ड का चुनाव होना चाहिए। मैंने कई बार वीडियो में बताया है, आज ही बता रहा हूँ। और बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है। चलिए पीछे आपको हम दिखाते चले कि इसमें क्या क्या आपको मिल रहा है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, आपको यहाँ पे मिल रहा है दो पोर्ट एंटीना, ये जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये लगाने के लिए। उसके बाद यहाँ पे आपको पी एस टू का भी ऑप्शन मिल जाता है, जबकि आजकल कोई भी आदमी मदरबोर्ड और प्रोसेसर पी एस टू नहीं लगाते हैं। और ये सारा कुछ आप देख पा रहे होंगे, बहुत ज्यादा हम इसमें डिटेल में नहीं जाएंगे इस वीडियो में, जल्दी जल्दी हम इस वीडियो को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको तीन स्लॉट मिल जाते हैं M dot two N V M S S D के लिए। और अगर आप भविष्य में कभी ग्राफिक कार्ड लगाना चाहते हैं तो ग्राफिक कार्ड, दो ग्राफिक कार्ड आप लगा सकते हैं और क्रॉस फायर में उसको चला सकते हैं। अब ये सोच रहे हो क्रॉस फायर क्या होता है, तो इसके ऊपर भी एक कंप्लीट वीडियो मैं बना करके बता दूंगा। आप लोग अगर कमेंट करके बताएंगे कि सर क्रॉस फायर के बारे में बताइए और दो ग्राफिक कार्ड लगा करके क्रॉस फायर में किस तरीके से उसकी परफॉर्मेंस ली जाती है, तो मैं एक वीडियो बना करके बताऊंगा। और यहाँ पे एक चीज मैं आप लोगों को क्लियर करा दूं कि अगर दो ग्राफिक कार्ड आप लेकर के लगा करके चालू कर लें तो ऐसा नहीं है कि दोनों ग्राफिक कार्ड एक साथ काम करने लग जाएंगे या एक बढ़िया परफॉर्मेंस मिलेगा, जब तक कि आप उसको क्रॉस फायर में सेट नहीं करते। चलिए उसको वहीं छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और फटाफट हम लगाते हैं इसके ऊपर प्रोसेसर। तो प्रोसेसर हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जैसा कि मैंने पहले भी बताया हुआ था, core i9 की तरफ से आने वाला ग्यारह नौ सौ के, और इसका जो सेकंड नंबर है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, बड़ा शानदार, बहुत ही पावरफुल ये आपका ये प्रोसेसर है। चलिए ये भी सील पैक है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये हम इसको ओपन करते हैं।
वीडियो जितना छोटा हो सके उतना छोटा बनाने की कोशिश करूंगा दोस्तों। और ये है प्रोसेसर, लगाने का तरीका आप लोगों ने हर बार देखा होगा, बड़ा आराम से आपको निकालना है और प्रोसेसर को कभी भी इस तरीके से पकड़ना है कि ये प्रोसेसर के ऊपर उंगली ना लगे, ठीक है। ये हमारा तरीका होगा पकड़ने का। और ये इसका सॉकेट है, लगाना कैसे है ध्यान दीजिएगा। इसमें भी दोस्तों सीधा और उल्टा होता है तो इसको समझना पड़ता है। अगर उल्टा आप लगा करके इसको बंद कर देते हैं तो प्रोसेसर के साथ साथ आपकी पिन भी खराब हो जाएगी, मदरबोर्ड भी डैमेज हो सकते हैं। और ये कैप जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये कैप कभी भी आपको निकालना नहीं है, ठीक है। प्रोसेसर लगा करके आप इसका जो ये पिन आप बंद करेंगे तो ऑटोमेटिक ये बाहर निकल जाता है। चलिए बंद करते हैं इसको, ठीक है, ये बाहर आ गया। बिल्कुल इसी तरीके से आपका भी बाहर निकल जाएगा। पीसी दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि कभी भी ऐसे आदमी के देखरेख में पीसी को कभी भी असेंबल करवाइए जिसको मिक्सिंग की दुनिया की कम से कम 10 साल पीछे का नॉलेज हो और मशीन के बारे में वो बढ़िया से मदरबोर्ड, प्रोसेसर और ये जो रैम वगैरह इसकी कॉम्बिनेशन बेहतर तरीके से वो समझता हो, उसी व्यक्ति से आप पीसी असेंबल कराएं, चाहे जो भी हो आदमी। चलिए ठीक है, बहुत ज्यादा बात नहीं करेंगे और फटाफट वीडियो में बढ़ते हैं आगे। अब इसके बाद लगाने वाले दोस्तों हम यहाँ पे रैम, ये रहा हमारा रैम, आप देख पा रहे होंगे। रैम लगाने वाला हूं दोस्तों यहाँ पे एक्सपीजी का बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज का रैम, ये आता है डीडीआर फोर के साथ, हीटसिंक वाली रैम है। बाहर निकाल के आप लोगों को दिखाता हूं, सील पैक है। ये हमारा पहला रैम दोस्तों, डब्बा हम साइड में रखते जाएंगे और रैम निकालेंगे हम बाहर। वीडियो बनाना है दोस्तों बहुत जल्दी, क्योंकि भाई को छोड़ना है, इनको जाना है अयोध्या, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट रैम है और इसके अंदर हमारा सेकंड रैम, यहाँ से इसको भी ओपन करते हैं। चलिए ये भी हम डब्बा साइड में रखेंगे, यहाँ पे हम रैम ओपन करेंगे। ये हमारे हो गए दो रैम, ठीक है। रैम के बारे में मैंने दोस्तों हर बार आप लोगों को बताने का ये प्रयास किया है कि इसमें चैनल ए और चैनल बी होता है, तो रैम कभी भी अगर आप दोनों चैनल ए में डाल देंगे परफॉर्मेंस गिर जाएगी, या दोनों चैनल बी में चला जाएगा तो परफॉर्मेंस गिर जाएगा। तो रैम को एक को चैनल ए में डालना होता है और दूसरे को चैनल बी में, ठीक है। तो ये आपको हमेशा समझना है, जिनको नहीं पता है वो लोग ऐसे ही करते, किसी में उठा करके कोई भी डाल देते हैं, तो ऐसे आपको नहीं करना है। चलिए इसको लगा लेते हैं हम यहाँ पे। रैम भी दोस्तों हमने कंप्लीट कर लिया यहाँ पे। अब इसके बाद बारी आती है हमारी M dot two N V S S D की, ठीक है। चलिए यहाँ पे ये हमारा डब्ल्यू डी की तरफ से आने वाला ब्लू दो सौ पचास जीबी की है और इसकी स्पीड यहाँ पे आप देख पा रहे हो तैंतीस सौ एमबीपीएस पर सेकंड की स्पीड देगा। बहुत ही हैवी और बहुत ही शानदार ये हमारी एसएसडी है, सील पैक है, आपके सामने खोलेंगे। और जिनकी पीसी असेंबल हो रही है ये सामने खड़े हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये भाई की पीसी असेंबल हो रही है, ये सभी लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। चलिए यहाँ से हम ओपन कर लेते हैं। इसके साथ भी एक ये यूजर मैनुअल आता है, बड़ी सावधानी और बड़ी आराम के साथ हम इसको निकालेंगे। हर बार मैं बताया हूँ कि एसएसडी बहुत पतली होती है और बहुत ही सावधानी से आपको निकालना और लगाना होता है। बहरहाल हम इसको किनारे रख देंगे और इसके जो पेच हैं ये हम पेच पहले सारी व्यवस्था कर लेंगे, उसके बाद उठा करके इसको हम लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमको इसके साथ मिलता है तीन पेच, एसएसडी लगानी है हमें एक, तो हम ये पेच निकाल लेंगे बाहर, यहाँ सामने है, और ये हम लगाएंगे इसके अंदर, ठीक है।
अब यहाँ पे दोस्तों आप लोग ये कंफ्यूज हो रहे होंगे, जैसे कि मैं हर बार वीडियो में आप लोगों को बताने का प्रयास किया है कि इसमें तीन है तो एक प्राइमरी है, एक सेकेंडरी है और इसकी तीसरी सॉकेट ये वाली है, ठीक है। तो किसमें लगाना है कि आपको बेस्ट परफॉर्मेंस मिलेगा ये भी समझना है। कहीं भी उठा करके भाई साहब आप ठोक देंगे, मशीन नहीं चलेगी, आपकी स्पीड नहीं मिलेगी। तो दोस्तों हमने यहाँ पे एसएसडी लगा लिया है और मैं यहाँ पे एक बार फिर आप लोगों को ये क्लियर करा दूं कि बहुत ऐसे बंधु हैं जो किसी भी स्लॉट में M dot two NVMe SSD लगा देते हैं और परफॉर्मेंस नहीं मिलती है। मेरे पास लगातार आप लोगों के फोन आते हैं और वो भी बंधु इस वीडियो को देख रहे होंगे जिन्होंने मेरे पास जिन्होंने मेरे पास फोन करके मेरे से ये पूछा है कि सर आप जो मशीन बताते हैं वो मशीन मैंने भी बनवाई है यहाँ से, या आपसे अच्छी कॉन्फ़िगरेशन मैंने पहले भी बनवा रखी है, आपके बताए हुए अनुसार से मेरे मशीन में परफॉर्मेंस नहीं मिल पाती है, स्पीड नहीं मिल पाती है और एक घंटे का रेंडर सर एक घंटा लग जाता है, डेढ़ घंटा लग जाता है, दो दो घंटे लग जाते हैं। तो मैं आप लोगों को ये क्लियर करा दूं कि कहीं ना कहीं कूलिंग की व्यवस्था आपके मशीन में अच्छी नहीं है, या फिर कहीं ना कहीं जिसने आपकी मशीन को असेंबल करा है वो जैसे तैसे उन्होंने असेंबल कर दिया, या फिर आपको कंप्लीट नॉलेज नहीं थी, अगर आपने अपने हाथ से असेंबल किया है तो उस कंडीशन में आपके पैसा लगाने से कोई मतलब नहीं है, आपका मशीन परफॉर्मेंस नहीं देगा, ठीक है। दूसरी बात की कंप्लीट मशीन असेंबल होने के बाद आपको इसकी बायोस की सेटिंग मैनुअल करनी करनी है। अगर आप मैनुअल सेटिंग नहीं करते हैं तो मशीन कभी भी आपको ऑटो पे बेहतर परफॉर्मेंस कभी नहीं निकाल के देगी, बेशक आप दो लाख रुपए का मशीन बना लें। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके बाद हम लगाते हैं यहाँ पे स्टॉक कूलर, क्योंकि हमें आज इनको जल्दी छोड़ना है और समय बड़ा कम है, इनको जाना है अयोध्या और टाइम लगभग साढ़े पांच से ऊपर हो गए हैं। अब यहाँ पे हम लगाने वाले हैं गेमेक्स की तरफ से आने वाले एजी फोर हंड्रेड ये सीपीयू कूलर का बड़ा शानदार है और बहुत बड़े साइज में है, सीपीयू बहुत बढ़िया से ये कूल करता है। चलिए हम इसको ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि इसकी साइज क्या है। ये आपको देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये आपके सामने मैं निकाल रहा हूं। ये इसके साथ एक यूजर मैनुअल है, ये इसके साथ पैकिंग करने के लिए इसका कुछ फ्रेम वगैरह है, साइड में रखेंगे। और ये हमारा गेमेक्स का सीपीयू कूलर, ठीक है, बहुत ही शानदार कंप्लीट आरजीबी है दोस्तों। और हवा तो पूछे मत, बहुत बढ़िया हवा देता है। मैंने इसको बहुत सारे पीसी में लगाया, मेरे बहुत सारे वीडियो में आपने देखा होगा। और साइज भी आप देख पा रहे होंगे, थोड़ा नजदीक लाकर इनको साइज दिखाइए। ये साइज पूरा भरपूर साइज है और पूरा बेहतर तरीके से आपके सीपीयू को ये पकड़ता है और ये ठंडा करता है, ठीक है। तो चलिए हम इसको फटाफट लगाते हैं। लगाने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना है दोस्तों कि ये फैन को कर देंगे हम अलग, जैसा कि मैंने हर बार आपको बताया है, बड़ा आराम से करना है, ये पिन नहीं टेढ़ा होना चाहिए। और इसके नीचे यहाँ पे लगा हुआ है एक स्टिकर, इसको हम हटा देंगे। स्टिकर को हटाने के बाद इसको हम साइड में रख देंगे यहाँ पे। यह है दोस्तों इसका पैकिंग, ये सारा हम बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालने के बाद आपके सामने लाइव इसको हम लगा करके दिखाएंगे कुछ ही मिनटों के अंदर। इसके अंदर दोस्तों आपको ये दो स्टैंड मिलते हैं, एक इसमें एएमडी का है और दूसरा इसमें इंटेल का है। तो एएमडी वाला हम कर देंगे साइड और इंटेल वाला लगाएंगे, क्यों? क्योंकि हमने यहाँ जो प्रोसेसर और मदरबोर्ड यूज किया है यह है इंटेल का। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसको लगाते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना है दोस्तों, इसको हम इसके ऊपर लगा करके चेक कर लेंगे। अगर ये इंटेल का होगा तो बिल्कुल फिट बैठ जाएगा, जबकि ये एएमडी वाला इसके अंदर आप लगाएंगे तो ये फिट नहीं बैठेगा, क्योंकि इसकी साइज इसके साइज से अलग होती है। चलिए साइड में रखते हैं। साइड में रखने के बाद दोस्तों ये पैकेट हम यहाँ पे ओपन करते हैं और इसके अंदर जो भी मटेरियल मिल रहे हैं इसकी जरूरत है हमें, हम इसको निकाल लेंगे बाहर।
इसको बिठाने के बाद दोस्तों हम इसको इस तरीके से पकड़ के बड़ी आराम से हम इस मदरबोर्ड को पलट लेंगे और पलटने के बाद वापस हम मदरबोर्ड के डब्बे पे ही रखेंगे। कभी भी दोस्तों पीसी असेंबल हमेशा मदरबोर्ड के डब्बे पर रख के करना चाहिए, नीचे स्क्रैच पड़ने की डर नहीं रहती है। दोस्तों अब इस स्टैंड को हम इसके ऊपर फिट करेंगे तो यहाँ पे हमें चार होल दिखाई दे रहे होंगे। ये इसके चार स्टैंड हैं जो कि आप देख पा रहे होंगे। जो नहीं लगा है उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत है, हर लोग लगा नहीं पाते हैं इसको, क्योंकि हमेशा कुछ ना कुछ मॉडल चेंज हो जाता है तो फिर लगाने का तरीका भी बदल जाता है। आपने पिछले वीडियो में देखा होगा अलग अलग मॉडल के थे तो अलग अलग तरीके से लगते थे। थोड़ा सा इसका तरीका जो है कि वो डिफरेंस है, मैं दिखाता हूँ आपको। हम इसके ऊपर इसको, हम यहाँ पे इसको इस तरीके से इसके ऊपर रख देंगे और यहाँ पे हमें मिलता है, यहाँ पे दिखाइए आप, यहाँ पे मिलता है हमें दोस्तों आठ पेज। तो इसमें से चार लगने हैं और चार नहीं लगने हैं। चार कौन से लगने हैं? जिसकी चूड़ी पतली है वो लगेगी, क्योंकि ये इंटेल का है और एमडी वाले में जो चौड़े चूड़ी का होता है ये लगता है। तो ये हमारे लिए फिलहाल किसी काम का नहीं है, हम इसको इसके ऊपर बिठा देंगे। बिठाने के बाद दोस्तों हम किसी एक होल को पहले मैच करा लेंगे और बड़े आराम से हम इसको टाइट करेंगे। किसी भी तरीके की कोई भी जल्दीबाजी, कोई भी हड़बड़ी हमें pc build करने में नहीं करनी है, क्योंकि आप जितने जल्दी सोचेंगे काम खत्म हो वो उतना ही देर होगा और कहीं ना कहीं आप नुकसान भी कर बैठेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम pc build करेंगे। पेच अपने आप उस जगह को सेंस कर लेगा और वो मिल जाएगा, तो आपको ऐसा लगेगा कि वो अपने आप हो रहा है और कहीं भी आपको उधर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारा इसके ऊपर चारों के चारों पेच हमने बैठा लिया है दोस्तों, ये बैठ गया है और हम सारे के सारे पेच को एकदम बेहतर तरीके से कस लेंगे और बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है। मैं हर वीडियो में बताता हूँ ये डैमेज हो जाएगा। अब इसके ऊपर करेंगे हम अपने पेस्ट को अप्लाई। ये इसके साथ मिलने वाला पेस्ट है, इसको ओपन करते हैं। बहुत ज़्यादा अप्लाई करेंगे तो साइड से लीक कर जाएगा और पूरे प्रोसेसर पर फैल जाएगी, तो ये आपको ध्यान रखना है। काम जो भी करना है बिल्कुल प्रोफेशनल ढंग से आपको करना है। और इसके बाद हम इसको इसके ऊपर फैला लेंगे। दोस्तों हमने पेस्ट बहुत ही बेहतर तरीके से यहाँ पे अप्लाई कर लिया हुआ है। अब हम यहाँ पे ये हमारा है सीपीयू कूलर, तो इसको हम लगाएंगे। और लगाना किस तरीके से है, इसमें भी थोड़ा सा डिजाइन देखिए, ये यहाँ पे बैंड है, तो ये ध्यान देना हमको इस तरीके से लगाना है ताकि ये जो सीपीयू कूलर हमारा इस साइड आ जाए, क्योंकि फैन हम इधर लगानी है। तो ये जो बैंड है ना, ये बैंड भी देखना है, ऐसा नहीं कि आप किसी भी साइड से उठा करके लगा देंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। चलिए लगा लेते हैं हम इसको। दो पेच हैं, बड़ी तसल्ली से हम यहाँ पे इसको टाइट करेंगे और ऐसा नहीं कि हम एक तरफ का पूरा टाइट कर लें उसके बाद दूसरा करेंगे, इस तरीके से नहीं करना है हमें, दोनों बराबर टाइट करने हैं। इसे टाइट करने में दोस्तों आपको ध्यान देना है कि एक समय पे जाकर के इसकी चूड़ी खुद ही खत्म हो जाएगी और आपको लगेगा कि ये फुल टाइट हो चुकी है। बहुत ज़्यादा ज़बरदस्ती करेंगे तो कहानी खराब हो सकती है, तो ये आपको हर बार मैं बताता हूँ और आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्ती किसी भी पेज को आपको टाइट नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये हमारा कंप्लीट यहाँ पे जितना भी पार्ट लगना था यहाँ पे ये मदरबोर्ड के ऊपर, तो ये हमने सारा लगा लिया हुआ है। यहाँ पे हमने अपना रैम भी लगा लिया, प्रोसेसर लग गई, फैन लग गया, M dot two N V M S S D लग गई। अब रह गया यहाँ पे ये इसका फैन, तो ये फैन लगा लेते हैं।
दोबारा फैन लगाने में आपको ये ध्यान देना है दोस्तों कि जो फैन की जो साइज है वो कभी भी हीटसिंक के साइज को यहाँ पे उंगली डाल करके आप मिला लेंगे कि ऊपर और नीचे का साइज बिल्कुल बराबर होना चाहिए। और ठीक इसी तरीके से जब आप इस साइड के क्लैंप यहाँ पे लगा रहे हो तो यहाँ पे आपको इसका साइज देख लेना है कि ये ऊपर नीचे ना हो, ठीक है, क्योंकि कई बार आदमी की लगाने में गलती हो जाती है आदमी से, तो ये आपको ध्यान देना है। और बिल्कुल इस तरीके से ये फिट हो जाना चाहिए जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। चलिए ये हो गया हमारा कंप्लीट। अब इसको हम दोस्तों उठा करके रख देंगे साइड में। अब लगाते हैं हम यहाँ पे अपना ये कैबिनेट। कैबिनेट लगाने के बाद इसके अंदर लगाते हैं अपना पावर सप्लाई और फटाफट तुरंत इसको असेंबल करके और इसके अंदर विंडो डाल करके इसकी परफॉर्मेंस क्या है, ये जिनकी पीसी असेंबल हो रही है यहाँ पे ये भाई साहब बैठे हुए हैं, तो इनसे हम चेक करवा करके और बाकी की परफॉर्मेंस क्या है इनकी जुबानी हम आप लोगों को सुनवाएंगे कि ये पीसी जो core i9 assemble हो रही है कितना बेहतर परफॉर्मेंस दे रही है। दूसरी बात कि हमारा जो डेटा है, जो हमारा प्रोजेक्ट वगैरह जो मैं बनाता हूँ वो भी ये ले रहे हैं, तो उस पर इनका कैसा एक्सपीरियंस है और वो डेटा कैसा लगा, डिजाइन कैसी लगी, पूरी जानकारी मैं उनसे आपको दिलवाऊंगा आगे। तो चलिए यहाँ पे हम अपने कैबिनेट को निकालते हैं बाहर। दोस्तों आज मैं जो यहाँ पे कैबिनेट लगाने वाला हूँ ये भी फुल आरजीबी है और साइड में ग्लास लगा हुआ है, आप आवाज सुन पा रहे होंगे। सामने से तीन फैन है, फुल्ली आरजीबी है और इसका जो मॉडल नंबर है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एंट एक्सपोर्ट का ICE 100, इसका जो कंप्लीट मॉडल नंबर है वो है एंट एक्सपोर्ट ICE 100। चलिए ओपन करते हैं फटाफट। और ओपन करने से पहले मैं आपको हर बार बताता आया हूँ कि पेज कभी भी ऊपर का आप नहीं खोलेंगे, पेज हमेशा नीचे का खोलेंगे और नीचे का पेज खोलने के बाद उंगली और हाथ यहाँ पे आप लगा लेंगे, उसके बाद आप फिर ऊपर का पेज खोलेंगे। ऊपर का पेज खोलने के बाद बड़ी तसल्ली से आप इसको उठाएंगे और उठा करके साइड में रख देंगे। दोस्तों ये हमारा कैबिनेट और हमने दोनों तरफ के इसका ढक्कन उतार दिए हुए हैं और इसके अंदर हम लगाएंगे यहाँ पे पावर सप्लाई। और ये पावर सप्लाई हमें लगानी है जो कि आप देख पा रहे होंगे डीप कूल की तरफ से आने वाला ये 650 वाट की सप्लाई है। तो हम इसको ओपन करते हैं। बड़ी शानदार और बड़ी प्रीमियर लुक है इसका, आप देख पा रहे होंगे, बहुत ही बढ़िया है ये सप्लाई। और इसके साथ और क्या-क्या मिल रहा है यहाँ पे, ये इसके साथ एक टाई मिल रही है जो कि वायर वगैरह पैक करने के लिए, इसके साथ कुछ पेच मिल रहे हैं और ये इसके साथ मिल रहा है पावर केबल। लेकिन पता नहीं कंपनी को क्या सोचती है, ये चाइनीज पावर केबल देती है जिसका कि कोई उपयोग नहीं है, या तो इसको फेंक देंगे या फिर यहाँ से कट करके हम थ्री पिन लगाएंगे जब हम इसको यूज में ले पाएंगे। चलिए फिलहाल तो हमारे किसी काम का नहीं, इसको साइड में रखते हैं। और इसके वायर को हम आपको चेक करवा दें कि इसकी वायर की जो लेंथ है वो कितनी है, क्योंकि ये आरजीबी कैबिनेट तो सारे वायर पीछे से आने हैं और वायर की साइज अगर लंबी नहीं रहेगी तो आप पीसी बेहतर तरीके से आप एक बेहतर लुक नहीं दे पाएंगे। तो ये इसकी जो साइज है आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, ये फुल साइज है इसकी। चलिए अब दोस्तों इसके अंदर लगाते हैं हम अपना पावर सप्लाई 650 वाट की। और लगाने का जो तरीका है वो हर बार आप लोगों को मैं बताता आया हूँ कि नीचे इसके यहाँ पे जाली बनी हुई है, आप देख पा रहे होंगे, और ये फैन की जो जाली है, जो एग्जॉस्ट है, इसको हम इस जाली से मैच करवाएंगे। इसके साथ हमें मिलते हैं चार पेच, हम इसमें लगा देते हैं।
दोस्तों मैंने पावर सप्लाई के यहाँ पे चारों पेज लगा दिए हैं और ये बिल्कुल कंप्लीट है। अब इसके अंदर देर ना करते हुए हम लगाएंगे मदरबोर्ड को, और मदरबोर्ड लगाने के लिए हम सबसे पहले ये फैन उतार देंगे, क्योंकि हमारा मदरबोर्ड बड़ा है और उसकी वीआरएम बहुत चौड़ी है। अगर ये लगा रहेगा तो हम लगा नहीं पाएंगे, तो हम इसे उतार देते हैं। दोस्तों हमारा फुल एटीएक्स मदरबोर्ड है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, और इसके अंदर यहाँ पे छह स्टैंड है, यानी कि हमें तीन स्टैंड और बढ़ाने हैं। तो हम इसके साथ एक जो ये कैबिनेट है इसके साथ एक ये पैकेट मिली हुई है, इसके अंदर हमें स्टैंड मिल जाएगी, लगा लेते हैं हम फटाफट। दोस्तों मैं सारे यहाँ पे स्टैंड कंप्लीट कर लिए हैं और यह है हमारा मदरबोर्ड। और मदरबोर्ड क्योंकि ये पीछे का जो पैनल है इसके साथ ही आता है, आप देख पा रहे होंगे, अलग से इसमें पैनल नहीं लगाना है। तो चलिए इसको हम इसके अंदर लगाते हैं, फिट करते हैं। मैंने हर बार बताया दोस्तों कि मदरबोर्ड कभी भी इसके अंदर डाल करके बहुत ज़्यादा इसको घसीटना नहीं है आपको, बड़े आराम और बड़ी तसल्ली से लगाने हैं आपको मदरबोर्ड, क्योंकि इसके दोनों साइड प्रिंटिंग होती है। अगर आप बहुत ज़्यादा घसीटेंगे मदरबोर्ड आपका ब्रेक हो सकता है, बंद हो सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। दोस्तों एक एक करके हम सारे पेज को लगा देते हैं, और पेज कभी भी दोस्तों आपको पूरा ही लगाना है, कभी भी पेज लगाने में आपको कोताही नहीं करनी है कि हाँ चलो भाई हम दो कम लगा करके अपने कस्टमर को दे दें। करेंगे क्या आप पेज कम लगा करके बाकी के बचे हुए पेज आप फेंक देंगे। तो कभी भी पीसी जब भी असेंबल करें पूरी मजबूती से करें और पेज सारे के सारे लगाएं और बेहतर तरीके से आप इस काम को करें जिसका भी आप pc build कर रहे हो। अगर आप एक प्रोफेशनल pc build करने वाले हैं तो कभी भी अपने काम को पूरी ईमानदारी से आप करें। चलिए ये हम यहाँ पे लगा लेते हैं। दोस्तों सारे के सारे पेज लग गए, आपने देखा, और हमारा कंप्लीट ये फिट हो चुका है। अब यहाँ पे ये हमारा वायर है ये फैन का, तो हम फिलहाल इसको लगा ही देते हैं। और यहाँ पे फैन लगाने के लिए आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो सीपीयू का एक स्पेशल यहाँ पे सॉकेट होता है जो कि डायरेक्ट इसकी जो वोल्टेज है ये कंट्रोल होती है वीआरएम से, तो आपको इसका कहीं और से सप्लाई नहीं देना है। जहाँ पे सीपीयू फैन के लिए ऑप्शन दिया हुआ है वहीं पे आप सीपीयू फैन का ये जो फैन का ये वायर है आपको ये लगाना है आपको। चलिए ठीक है, अब हम देर ना करते हुए बाकी के सारे केबल लगाते हैं फटाफट। दोस्तों ये हमारा सीपीयू पावर, और ये सीपीयू पावर जाती है हमारे मदरबोर्ड पे। सीपीयू पावर का काम क्या है दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि जो डिस्प्ले आती है ये इसके काम में आता है। ये यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये हमारा केबल है सीपीयू का, तो हम इसको लगा लेते हैं। सॉकेट है दोस्तों, बड़ी आराम और बड़ी तसल्ली से लगाएंगे इसको हम, और कभी भी कोई भी सॉकेट लगाने के बाद बहुत ज़्यादा हमें प्रेशर दे करके दबाना नहीं है, नहीं तो ख़राब हो सकता है। ये हमारा लग गया सीपीयू पावर सप्लाई। दूसरे नंबर पे आता है दोस्तों हमारा 24 पिन कनेक्टर सप्लाई, जो कि इस मदरबोर्ड की सबसे मेन सप्लाई मानी जाती है। तो हम इसको भी लगा लेंगे यहाँ से। लगाने के लिए हम यहाँ से इसको एंटर कर देंगे।
और एंटर करने के बाद यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे इसका जगह है लगाने के लिए, तो हम इसको इस तरीके से मोड़ देंगे ताकि तार बहुत कम दिखाई दे अंदर। 24 पिन कनेक्टर लगाने के बाद दोस्तों आपको कभी भी बहुत ज़्यादा दबाव नहीं देना है, बड़ी आराम से आपको इसको फिट करना है। आपको ध्यान देना है कि बस उतना ही दबाना है जितने में ये लग जाए। उसके बाद अगर आप दबाते हैं तो कहीं ना कहीं मदरबोर्ड पे आप नुकसान पहुंचाएंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है। चलिए हमारा 24 पिन कनेक्टर लग गया। अब इसके बाद दोस्तों हमारी बारी आती है यूएसबी 3.0 की, तो हम यहाँ पे 3.0 यूएसबी भी लगा लेंगे। और यह है दोस्तों हमारा यूएसबी 3.0। चलिए हम यहाँ से इसको भी एंटर कर लेते हैं। एंटर करने के बाद दोस्तों ये हमारा सॉकेट हम इस पर फिट कर लेंगे। इसके बाद नंबर आता है दोस्तों यहाँ पे यूएसबी केबल की, जो कि यहाँ के जो यूएसबी है ये इस पे काम करते हैं। और दूसरा आता है ऑडियो जैक, यहाँ पे जो ये ऑडियो के लिए ऑप्शन है इसके लिए, तो इसको भी हम फटाफट एंटर कर लेते हैं। ऑडियो वाली दोस्तों सबसे पीछे जाएगी, तो यहाँ पे इसका जगह बना होता है, हम यहाँ से लगा लेंगे। यह है दोस्तों हमारा यूएसबी वाला, हम यहाँ पे इसको लगा लेते हैं। थोड़ा सा हो सके आपको देखने में दिक्कत हो रही हो क्योंकि जगह कम है, लेकिन ये लग गया, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। और इसके बाद हम लगाते हैं ऑडियो वाली, तो यहीं से हम इसको भी एंटर कर लेंगे। ये हमारा ऑडियो वायर, यहाँ से हम इसको एंटर कर लेंगे। और इसमें भी उल्टा सीधा होता है दोस्तों, इसमें भी उल्टा सीधा होता है, मैं आपको हर बार बताया हूँ, आपको ध्यान से काम करना है नहीं तो खराब हो सकता है। ये हमारा ऑडियो का सॉकेट, इसको भी हम बड़ी तसल्ली से लगा लेंगे। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पे नंबर आता है पावर स्विच, रीसेट स्विच और हार्ड ड्राइव एलईडी और पावर एलईडी। तो यहाँ पे ये टोटल सारे पिन आपको दिखाई दे रहे होंगे, इसको भी हम फटाफट लगा लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे लगाएंगे पावर स्विच। सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे लगाएंगे पावर स्विच, जो कि ये रहा। ये दोस्तों हमारी लग गई power switch, reset switch, hard drive LED और पावर एलईडी, ये सारे वायर लग गए। यूएसबी लग गई, ऑडियो लग गया, 3.1, अ, आपका यहाँ पे यूएसबी जो आगे वाला है वो लग गया, 32 पिन कनेक्टर लग गई, और ये हमारा फैन है, फैन का यहाँ पे ये सप्लाई लग गई, और यहाँ पे सीपीयू वाली सप्लाई जीरो बारह की जो सप्लाई आती है वो लग गई। तो ये हमारा कंप्लीट फाइनल लुक है दोस्तों। और आप देख पा रहे होंगे कि कितना तार दिख रहा है, बस इतना ही वायर इसमें दिखना है, इसके अलावा कोई भी यहाँ पे वायर नहीं लगनी है। और क्योंकि आप लोग सभी लोग जानते हैं कि जब भी मैं pc build करता हूँ तो बिल्कुल क्लीन होती है पीसी। चलिए अब इधर का आगे साइड का जो काम है वो खत्म हो चुका है। अब हम आते हैं अपने बैक साइड में, और बैक साइड में कुछ यहाँ पे वायर बचे हैं, तो जो हमारे यूज के नहीं हम उसको वापस अंदर डाल देंगे इसको टाई करके, और जो हमारे काम के हैं वो उसको एक एक करके हम बाकी कनेक्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे क्योंकि मदरबोर्ड लग चुकी है तो अब यहाँ पे बारी आती है दोस्तों यहाँ पे फैन की, तो ये फैन हम लगा लेते हैं और इसका भी हम कनेक्शन कर ही लेते हैं लगे हाथ। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये फैन में इतना गैप कंपनी देती है हमेशा, ये देखिए, ये देख पा रहे होंगे ये इतना गैप है। तो ये गैप क्यों है? हमेशा कभी भी ये फैन आप अंदाज पे ना लगाएं कि चलो नहीं ऊपर करके हम टाइट कर लेते हैं, नहीं चलो नीचे करके टाइट कर लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं करना है। इस फैन की जो आपका ये सीपीयू कूलर है, इसका आप हवा का ये, अ, फ्लो देख लेंगे कि ये कहाँ पे लगा हुआ है, तो इसकी जो गर्म हवा है वो कहाँ निकलेगी, तो ठीक इसके सामने ही आप ये फैन लगाएंगे, ऊपर या नीचे सरकार के साइड कर लेंगे, ताकि इसकी जो गर्मी है वो पीसी में ना रुक करके सीधा बाहर को निकल जाए। तो ये हमारे ले रहा है बिल्कुल नीचे, तो हम इसको बिल्कुल नीचे सरकार करके टाइट करेंगे। बहुत सारे लोग दोस्तों इस चीज़ को ध्यान नहीं देते हैं और नज़रअंदाज करके सिर्फ पेच कस देते हैं और सामने वाले भाई को पकड़ा देते हैं पीसी। ये बताइए हमें कि अगर इसकी मतलब नहीं होती तो कंपनी क्या पागल बैठा है कि इतना गैप देगा? क्यों देता है वो? आपके लिए देता है कि आप इसको अपने हिसाब से आवश्यकता अनुसार इसको आप एडजस्ट करें। लेकिन हो सके कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने आप को बहुत होशियार मानते हैं और जहां मन करता है वहीं कस करके सामने वाले को पकड़ा करके दे देते हैं। और वही पीसी जब गर्मी अंदर टेम्परेचर बढ़ती है, परफॉर्मेंस नहीं देती है, तो बेचारे भागे भागे फिरते हैं कि भाई साहब मैंने एक लाख रुपए का पीसी बनवाया, डेढ़ लाख का पीसी बनवाया, पीसी परफॉर्मेंस नहीं दे रही है, मेरे से बढ़िया तो सर आई फाइव चल रहा है। तो यही वजह है दोस्तों कि कई बार असेंबलिंग सही तरीके से ना होने से आपका core i9 machine भी कोर आई फाइव से बदतर चलता है। तो ये हमेशा आपको ध्यान देना है, जो भी आदमी pc build कर रहे हैं या करवा रहे हैं तो ये सारी चीज पे आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आगे, क्योंकि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि तीन फैन लगे हुए आरजीबी के, तो यहाँ पे ये तीन वायर आप देख पा रहे होंगे, ये हो गए फैन के, और ये सारे एक दूसरे से मेल फीमेल कनेक्ट है। ये सबसे पीछे वाला हमारा फैन है, इसमें भी मेल फीमेल है। आवश्यकता के अनुसार आप चाहे इधर से लगाएं या उधर से, कोई दिक्कत नहीं। फिलहाल हम इधर से लगाएंगे क्योंकि ये तार का फ्लो इधर है, इधर लगाएंगे तो ये तार हो जाएगा छोटा। हर एक चीज पे बहुत बारीकी से हमें ध्यान देना है। अब इसमें एक सप्लाई चाहिए होगा पाटा टाइप का, जीरो फाइव की सप्लाई चाहिए, तो हम यहाँ पे जीरो पांच वोल्ट की सप्लाई इसको देंगे पाटा पावर सप्लाई से। तो हम इसमें ढूंढेंगे कि पाटा कहाँ पे है। ये मिल गया हमें पाटा पावर सप्लाई, तो हम इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे और बड़ी आराम से लगाएंगे, हमें जबरदस्ती करके नहीं दबानी है। वैसे इस पावर सप्लाई की जो सॉकेट है बहुत शानदार है, बड़े तसल्ली से और बड़े आराम से लग जा रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान देने वाली चीज ये है कि हमारा इसी में पावर सप्लाई पाटा ये भी हमारा काम कर जाएगा, इसी में हार्ड ड्राइव भी लगा लेंगे और इसमें एक्स्ट्रा हार्ड ड्राइव भी अगर लगानी है तो यहाँ पे इसमें ऑप्शन हमारा मिल जाता है। तो अब ये जितने भी वायर हैं हमारे लिए ये बेकार हैं, तो इसको क्या करेंगे हम टाई करके हम इसके अंदर डाल देंगे। दोस्तों ये हमारा हार्ड ड्राइव टू टीबी की, और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये पर्पल टू टीबी की हार्ड ड्राइव है। और नई जितने भी हार्ड ड्राइव आ रहे हैं डब्ल्यू डी की तरफ से ये सारे बहत्तर सौ आरपीएम पे हैं। ये कंप्लीट हमारा डेटा कॉपी हो चुका है, ये इसके स्लॉट है, हम इस पे इसको फिट कर देंगे और फिट करने के बाद हम इसको इंस्टॉल करवाएंगे। दोस्तों कंप्लीट हमारी पीसी हो चुकी है बिल्ड और हर एक वायर की कनेक्शन हो गई, सब कुछ ओके है। और ये फाइनल आप देख पा रहे होंगे ये वायरिंग है, इतनी ही वायर इनकी पीसी में दिखनी है, जैसा कि सारे पीसी इसी तरीके से असेंबल होते हैं। पर थोड़ा सा मैं इसमें जानकारी दे दूं, बस ये कंप्लीट इसकी वायरिंग है और ग्लास लगने के बाद बहुत शानदार लुक आने वाली है। और इधर की आप ये कंडीशन देख पा रहे होंगे, ये सारा तार जो है मैंने टाई कर दिया हुआ है। ये छोड़ रखा है मैंने एक यहाँ पे हार्ड डिस्क को सप्लाई देने के लिए। पहले विंडो डालेंगे, विंडो डालने के बाद जब इसको हम हार्ड ड्राइव लगाएंगे इंस्टॉलेशन के लिए, जब हम ये वायर लगाएंगे और इसको फिर अंदर डाल करके हम इसको कैप लगा देंगे। तो चलिए अब वीडियो को हम करते हैं यहाँ पे स्टॉप और इस सीपीयू को चढ़ाते हैं मेन अपने काउंटर पे जिसपे कि मॉनिटर लगा हुआ है, और इसमें विंडो डालते हैं, इंस्टॉलेशन करते हैं। इंस्टॉलेशन के बाद इस पीसी की परफॉर्मेंस क्या है वो आपको दिखाएंगे और जिनकी pc build हो रही है उनसे भी हम आपकी बात करवाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हमारा पीसी पूरे तरीके से कंप्लीट बिल्ड हो चुका है। ये फाइनल लुक मैंने आपको पहले भी दिखा दिया था, अभी फिर दोबारा मैं पुनः दिखा दे रहा हूँ। ये हमारा वाईफाई एंटीना है और ये ऐसे ही है, मतलब व्हाइट कलर में ब्लैक व्हाइट के साथ ही आता है। पीछे इसके वायर लगे हुए एंटीना के, ठीक है। यहाँ पे सॉकेट आपने देखा होगा, मैंने आपको वीडियो में दिखाया था आगे मदरबोर्ड में। और ये फाइनल इसका लुक है। चलिए सारे वायरिंग आपने देख ली है कंप्लीट। और यहाँ पे मैं जो दोबारा फिर ये शूट कर रहा हूँ आगे, इसके पीछे का मकसद ये कि मुझे दिखाना है आपको ये कीबोर्ड और माउस ये कॉम्बो है और ये गेमिंग आरजीबी कीबोर्ड माउस है। आज के तारीख में मैं बता दूं दोस्तों कि जितने भी लोगों को मैं कीबोर्ड माउस दिलवा रहा हूं तो नॉर्मल मैं किसी को नहीं दिलवाता, जिनको भी मैं दिलवा रहा हूं तो वो कीबोर्ड माउस आपको आरजीबी के साथ ही मैं दिलवाता हूं। तो इसको ओपन करते हैं, देखते हैं कि इसके अंदर जो डिजाइन है वो किस तरीके से आरजीबी इसका शो करता है, माउस में क्या क्या फैसिलिटी है। थोड़ा सा कुछ रोबोट टाइप का ये माउस दिखाई दे रहा है, कुछ अलग ही है, ठीक है। निकालते हैं, देखते हैं और कितना आरजीबी है और कितना बेहतर है ये कीबोर्ड। मैं इसको ओपन करके आप लोगों को इसकी आरजीबी टेस्ट करवाता हूं और उसके बाद फुल कंप्लीट पीसी की भी मैं आपको आरजीबी टेस्ट करवाऊंगा, सारे लाइट को ऑफ करके कि इसमें कितनी आरजीबी है और कितना जलवा बना पाता है ये पीसी। तो चलिए इसको ओपन करते हैं और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये सील पैक है दोस्तों, यहाँ पे अब ये सील ओपन नहीं हुई है। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। यह है दोस्तों हमारा कीबोर्ड और ये इसका फाइनल लुक है। साउंड बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों इसमें, ठीक है, क्योंकि ये मैकेनिकल कीबोर्ड है। बनावट काफी सुंदर है, आप देख पा रहे होंगे, और कोई महंगा नहीं है ये। कितने का पड़ा था सर ये? बारह सौ रुपए का। दोस्तों ये बारह सौ रुपए का कीबोर्ड है। अब इसकी फाइनल हम आरजीबी टेस्ट करते हैं कि इसमें कितनी आरजीबी है, क्या वाकई में ये बारह सौ रुपए के लायक है या नहीं है। तो इसकी जानकारी अब हम इसको स्टार्ट करके देते हैं। और इसके अंदर दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये इसका माउस है और आरजीबी के जो वायर होते हैं माउस के वो काफ़ी इसके ऊपर धागा लगा होता है, तो ये ख़राब भी नहीं होता, बहुत बढ़िया है। लंबाई भी काफ़ी अच्छी है, इसके अंदर भी धागा लगा हुआ है, यहाँ भी धागा लगा हुआ है। और ये इस माउस का फाइनल लुक है, कुछ रोबोट टाइप का है, बड़ा शानदार लग रहा है देख करके। साइड में भी बटन वगैरह है और नीचे यहाँ पे मेटल का प्लेट है, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, इसको हम लगाते हैं, लगा करके फिर इसकी आरजीबी टेस्ट करवा करके आप लोगों को हम बताते हैं। और ये मैं यहाँ पे पावर बटन कर दिया प्रेस, और ये इसकी कंप्लीट फाइनल आरजीबी है जो कि आप देख पा रहे होंगे, और बहुत ही शानदार आरजीबी है। और मतलब कि जैसा सोचा गया था उस तरीके का आरजीबी दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे एक चीज और क्लियर करा दूं दोस्तों कि आगे यहाँ पे दो फैन अलग से और मंगवा दिए गए हैं भाई साहब की डिमांड पे, और यहाँ पे लगा दिया गया है। और ये अभी थोड़ा सा वार्म कलर में यहाँ पे शो कर रहा होगा क्योंकि इसकी जो आरजीबी हमें देनी है ये कस्टमाइज हम देंगे सॉफ्टवेयर के थ्रू, और इसकी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे इस पीसी के अंदर, और वहां से पीसी के अंदर सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करके जब हम इसकी आरजीबी सेट करेंगे, जैसे कि हमें अगर पर्पल चाहिए पर्पल लगा लेंगे, ब्लू लगाना हो ब्लू लगा लेंगे, रेड लगाना हो रेड लगा लेंगे, या कस्टमाइज अगर हमें रन कराना हो तो कस्टमाइज हम रन करा लेंगे। तो अपने हिसाब से हम उसको रन कराएंगे, किसी भी एक कलर के ऊपर उसको हम नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। तो अभी मैंने उसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया हुआ है, इसकी वजह से वो आपको एक वार्म कलर में दिखाई दे रहा होगा। अभी किसी तरीके का कोई विंडो वगैरह पीसी में नहीं पड़ा हुआ है। और नीचे ये इसका फाइनल आप आरजीबी देख पा रहे होंगे, कीबोर्ड भी बड़ा शानदार आरजीबी है, और यहाँ पे इसकी माउस कुछ अलग ही जलवा बना रहा है। और पीसी की मैं बात कर लूँ दोस्तों तो पीसी की आरजीबी देख करके जिनका पीसी है वो भी काफी खुश हैं। और कंप्लीट इसके अंदर विंडो डाल करके इंस्टॉलेशन करके इसको, और अब इसकी परफॉर्मेंस क्या है, मशीन की स्पीड क्या है, ये कंप्लीट जानकारी हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। तो चलिए वीडियो में बने रहिए दोस्तों आप लोग।
हेलो दोस्तों, मेरी pc build हो चुकी है।
और सर जी ने पूरा पीसी हमारे सामने ही बिल्ड किया है। आप लोग ने देखा होगा वीडियो में, मैं सामने ही बैठा था और इतनी अच्छी तरीके से इन्होंने बिल्ड किया है कि आपसे हम क्या बताएं, आप सामने ही देख सकते हैं। बस थोड़ा समय का ध्यान रखते हुए, टाइम बहुत ज़्यादा लग गया, सर ने बहुत ज़्यादा समय हमको दिया। मैं दो बजे यहाँ आया, अभी रात के साढ़े नौ बज रहे हैं। समय सर जी ने बहुत दिया, इतना समय कोई नहीं देगा। और जो उम्मीद लेके मैं यहाँ पे आया था वो उम्मीद हमारी सही निकली। और जो विश्वास था सर के ऊपर, सर को तो मैं जानता नहीं था, यूट्यूब से हमें पता लगा play edit solution से। और आप चाहें तो चाहे ऑनलाइन और चाहे ऑफलाइन दोनों काम कर सकते हैं। आप अगर बिगनर हैं तो आप सर से आके सीख भी सकते हैं और अपने कंप्यूटर को बिल्ड भी करा सकते हैं। आप कभी भी आइए, कोई भी फ़ोन कोई भी कॉल आप करेंगे, एक कॉल पे आपका फ़ोन रिसीव होगा। सर समझ लीजिए इतना हम लोग को गाइड किए हैं, हमको इतना बैठा के भी समझाए हैं कि मैं नब्बे में से पचास परसेंट जानता था एडिट करना, और सर ने हमें इतना अच्छा प्रोजेक्ट वगैरह सब कुछ दिया कि मैं सौ में से सौ परसेंट सीख गया हूँ। और अगर आप भी pc build करवाना चाहते हैं, अच्छी जगह आप पैसा लगाना चाहते हैं, तो आप सर से बात करिए। सर के कॉल फ़ोन नंबर यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा, आप उनसे फ़ोन करके बात कर सकते हैं। और बहुत अच्छा लगा हमें यहाँ आके, सर जी को बहुत बहुत धन्यवाद बोलना चाहूँगा। अब यहाँ से जाने के बाद देखते हैं क्या परफॉर्मेंस आता है, जहाँ तक तो अच्छा ही रहेगा। और मैं यहाँ पे आई सेवन लेने आया था, मेरा बजट इतना नहीं था कि मैं i9 ले पाऊँ, लेकिन मार्केट में पहुँचने के बाद मुझे i9 ले ले लिया मैंने। और यहाँ पे जब हमने टाइमलाइन पे पूरी pc build हो गई, जब टाइमलाइन पे मैंने देखा सर को चला के यहाँ पे देखा तो बिल्कुल बफरिंग नहीं कर रहा था वीडियो, एकदम स्मूथ चल रही थी। और मैंने अपने टाइमलाइन पे वीडियो रख के भी देखा, एक घंटे का प्रोग्राम मैंने 10 मिनट में रेंडर होते इतना फास्ट i9 बहुत फास्ट चल रहा है, स्मूथ चल रहा है ये सिस्टम। अगर आप अच्छी जगह पैसा लगाना चाहते हैं तो आप सर से मिलिए, सर आपको हमेशा गाइड करेंगे। कोई भी दिक्कत होगी आप सर तुरंत आपका फ़ोन रिसीव करेंगे, ऑनलाइन तुरंत सारे काम सही हो जाएंगे आपके। और मैंने यहाँ पे दो बजे आया हूँ मैं, आज रात नौ बज रहे हैं अभी, और इतने कॉल इतने फ़ोन्स आ रहे हैं, सर ने सबका फ़ोन उठाया, सबको जवाब दिया, लेकिन हमारा pc build करने में वो फंसे रहे, लेकिन तब भी सबको उन्होंने कॉल रिसीव किया, सबको सोल्यूशन दिया, किसी से टाइम भी लिया आधे एक घंटे का। और अभी भी सर, हम लोग अभी चले जाएंगे तब भी ये लगे ही हैं सर, बहुत मेहनत करते हैं सर जी। समझ लीजिए टाइम टू टाइम पूरा टाइम यहाँ पे देते हैं। अगर आप आना चाहते हैं तो आप बहुत अच्छे जगह है play edit solution, आप आइए, पैसा आप अच्छी जगह लगाइए। Thank you. Hello दोस्तों, अब हम लोग चल रहे हैं अयोध्या। अभी हमारे एक भाई और बैठे हैं गोरखपुर के, अब इनकी पीसी असेंबल होगी। देखिए अब कितने रात तक सर काम करते हैं और अभी बैठे हैं, इन, इनकी पीसी असेंबल की जाएगी। हम लोग चलते हैं अयोध्या।